हाज दोस्तो नमस्कार एवरिवन मैसेल्फ सी ए मोहिद बूत्रा फ्रॉम पनॉर्मेक एज्जुकेशन सर आज ये वीडियो में हम क्या करने वाले देखो चाप्टर नंबर वन तो चाप्टर नंबर फाइफ और पेपर नंबर फोर बिजनस एकनॉमिक्स ऑफ सी ए फांडेश चाप्टर सो बच रहे हैं ना चाप्टर नंबर 6 7 8 9 अगर ये भी आप डाल देते तो हमारे लिए बहुत बढ़िया होता मजा आ जाता तो बस इन वीडियो के तुरू हम वही चाप्टर को कवर करने की कोशिश करेंगे और राइट स्टार्टिंग फ्रॉम चाप्टर तो ऐसा लगना चाहिए कि हम चैंपियन हम इसे तो निकाली लेंगे उसी एक्साइटमेंट इसी एनर्जी के साथ हम स्टार्ट करते हैं फ्लो कैसे रहने वाला है सर सराम सबसे पहले चाप्टर नंबर 6 शुरू कर रहे हैं जो हमारा नाशनल इंकम हैं सबसे पहले उसकी कि अगरा मॉड्यूल भी रेफर कर सकते हैं यह जो नोट से उसका बेस मॉड्यूल ही है मैंने मॉड्यूल को ही थोड़ा कट शॉट एडिट करके किया हुए तो अगर आपके आतने मॉड्यूल है कोई दिक्कत की बात नहीं है मेरे साथ साथ मॉड्यूल को गुमाते हैं अगें एक चीज को क्लियर रखना यहां पर हम रिविजन परपस से मिल रहे हैं करेक्ट तो मेरा अब्जेक्टिव यही रहेगा कि मैं रिवाइस कराऊ और कॉंसेप्ट को ओके चाप्टर नंबर 6 में नाशनल इंकम की अकाउंटिंग की बात होती है तो सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि भाई नाशनल इंकम का मतलब क्या होता है इंकम मतलब हम सब समझते हैं इंकम मतलब होता है कमाई हम सब कुछ ना कुछ कमाने के अब्जेक्टिव से काम कर रहे हैं आप लोग भी कर रहे हो तो यही अब्जेक्टिव है कि भाई पैसा गमाना है और खू इसी चीज का लेना देना है हमारे इस chapter में before starting to this chapter सर शीखने क्या वाले एक बार हो बता दो जैसे कि मैं एक figure बोलता हूं यह हमारे इंडिया का नाशनल इंकम यह हमारी इंडिया की कमाई है I hope आप लोग को यह नंबर पता हो बत मैं बता देता हूं It is 4 trillion dollars 4 trillion dollars है हमारी देश की कमाई अब यह number ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि हमारी governments हो रही थी एक दिन सुबह उठी भाई 4 trillion dollar और बोल दो 4 trillion dollar पब्लिक को Not right? It must have been calculated कुछ methods follow किये गए होंगे कुछ procedures follow किये होंगे अच्छा किसी ने calculate किया होगा तो यही सारी बाते हमें इस unit में सीखनी है Right, introduction में हम क्या पंढ रहे कि भाई यह national income की accounting होए दुनिया में दिया किसने तो हमें दो नाम को याद रखना है पहला Simon Kuznets and दूसरा Richard Stone These are the two people जो जिन्होंने हमें national income की accounting होती कैसे वो सिखाया है में M.C.U. point of view से अगर आएगा कि who are the pioneers of national income accounting हमें याद रखना है दो नाम Simon Kuznets and Richard Stone Okay sir इनोंने तो बताया पर इंडिया में कौन करता है देखे इंडिया में एक organization जिसका नाम है C.S.O. जिसका full form है Central Statistical Organization इस organization का काम होता है हमारे देश का national income निकालना करेक्ट नाव इंट्रोडक्शन था basic सी बात थी अब हमें यह सीखना है कि भाई national income में क्या क्या तरह के concept से किन किन बातों का ध्यान रखना है क्या क्या नहीं नहीं चीजे सीखनी है from practical point of view बड़ा relevant chapter है काफी कुछ सिखाएगा काफी कुछ चीजे जो आप अपने आस पास में देखते हो वह यहीं कहीं से निकल के आती है correct तो देखें सबसे पहला word जो मैंने आप लोग को explain करने की कोशिश की थी वह GDP है क्योंकि हम देखते हैं कहीं पर भी news articles कोई दूसरी चीजे वहां पर GDP word का अक्सर यूज किया जाता है तो सबसे पहले GDP का full form क्या होता है gross domestic product correct तो sir आज हमें यह जानने का मौका मिलने वाला है कि यह GDP का मतलब क्या होता है correct तो देखे GDP मतलब क्या होता है it refers to the money value क्या हमने बोला money value मैं कुछ-कुछ words सोच समझ के highlight करूंगा आपको भी उन उन words का मतलब जानना जरूरी है it refers to the money value of all final economical goods and services produced within the domestic territory of a country in a financial year by GDP का मतलब जितने भी goods and services बने उन सब का total mark और मने क्या बोला GDP का मतलब हमारे देश में जितने भी goods and services बने है उन सब का total mark Sir कुछ गाडिया produce होई होगी कुछ घर बने होंगे कुछ insurance भी के होंगे राइट कुछ ऐसे शर्ट बने होंगे यह जितने भी गुड्जन यह जो टीचिंग का सर्विस है जितने भी गुड्जन सर्विसेस बने है उन सब का वैल्यू लीजे उन सब को टोटल मार दीजिए और टोटल मारने पर जो आंकडा मिलेगा उसी को हम क्या बोलेंगे जी डी मार बदीजियर, सब इन वर्ट को मुझे समझाना जरूरी है जेके सब से पहले हमने जो वर्ड को माकिए है उसका नाम है मनी वैल्यू मटलब क्या है सुनिय क्या हमारे देश में मिल्क का ब्रडक्शिन होता है बिलकुल और मिल्क को यह लिटर्मिल्ट इन आपते हैं क्या ह केजी में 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 करते हैं यानि कि different types of goods यहां तो मैंने 3 example दिया है but there would be n number of goods जिनका n unit of measurement होगा तो इन सब का total तो इन unit of measurement में नहीं कर सकते but हर commodity का एक common unit of measurement होता है that is money इसलिए जो GDP निकलती है वो नाम जरूर product है but हो है क्या इस product का money value यानि कि जब मैंने बोला 4 trillion dollars यानि कि मैंने भी money form में बात कि correct अगला जो words है वो हम सीखते चाहेंगे इस word को पहले समत लेते है financial year देखे GDP पूरे एक साल की निकलती है इंडिया में GDP को quarterly calculate किया जाता है और फिर एक total मार जिया जाता है और वो पूरे एक साल का number आ जाता है जाता है flow concept देखे दो तरह के concept होते है stock concept and flow concept national income is flow concept क्योंकि हम एक पूरे time frame में से calculate कर रहा है इस थोटी-चोटी चीजे MCQ point of view से ध्यान रखना है इस पूरे वीडियो में हमारा यही cover जनने वाला है कि भाई MCQ point of view से तो important important चीजे है और conceptually ज़रूरी है हम उन्हें cover करते जाएंगे correct अब जो दूसरी बात है हम उन्हें थोड़ा in depth समझते हैं देखे हमने लिखा final final goods and services तो final goods and services मतलब क्या होता है let us take an easy example भाई हमारे हम समझते है basic necessities of life में roti kapda मकान आता है तो भाई kapda का example चुरू करते है कपड़ा suppose करिए cotton ये जो मैंने shirt पैना ये cotton का है for an example right तो एक raw cotton होगा उस raw cotton से धागा बना होगा और उस धागे से ये जो मैंने shirt पैना है वो बना है simple example ले रहे right पहले raw cotton मना होगा raw cotton के खेती हुई होगी उस खेती से धागा बना उस धागे से cloth बना correct तो एक example लेते let us suppose करो कि तीन producers A, B & C A producer ने cotton मनाया उसने अपना cotton B को बेच दिया A producer ने cotton मनाया उसने अपने cotton B को बेच दिया 500 रुपए पे यान वाले ने यान बनाया 500 रुपए पे और उस आइंसो के यान को cloth वाले को बेच दिया 1000 पे आइंसो पे बेच दिया and then cloth वाले ने बार वापस मार्केट में बेच दिया 1000 रुपए में correct तो the thing is कौन सी वैल्यू नाशन इंकम मानी जानी चाहिए क्या 500 प्लस आइंसो प्लस हजार जो की 200 होता है क्या यह वैल्यू जाना चाहिए क्या सिर्फ पांचो जानी चाहिए सिर्फ आंचो जाना चाहिए सिर्फ हजार जाना चाहिए सिर्फ हजार रुपए ही जाना चाहिए सर ऐसा क्यों क्योंकि अगर काईदे से सोचा जाए तो इस हजार रुपए में जो कॉस्टिंग्स है वो आ चुकी है कैसे आ चुकी है सर एक एक जामपल से समझा दीजिए जैसे सबुस करो कॉटन वाले ने यान वाले को बेचा तब यान वाले क्या बोला मेरा आउट्पूट आंटशो रुपए का है याने कि यान वाले ने 300 रुपए गा value जन्रेट किया 500 रुपए का तो इसका costing ही था 300 रुपए गा value generate किया और मिला के आंटशो में बेच दिया अब जब 1000 वाले ने बेचा है तो एक चीज समझो आंचो का तो इसका कॉस्टिंग ही है तो इसने वैल्यू कितने का जनरेट किया दोस्टों का तो इवेंचुली इस हजार में ये 500 और 300 अल्रेडी आ चुका है therefore अगर आप 200 वाल्यू ले लोगे तो आप डबल काउंटिंग करोगे क्योंकि ये हमारा फाइनल प्रॉडक्त है और इस फाइनल प्रॉडक्त के अंदर इंटर्मेडिट प्रॉडक्त अल्रेडी आचुके है तो देखिये मैंने क्या लिका है कि वाल्यू अफ इंटर्मेडिट कंजम्शन इस नॉट इंटर्मेडिट को वापस नहीं लेते है तो अवाइड डबल काउंटिंग सर एक बार थोड़ा और क्लियर्ली एक्स्प्लेइन की दिये कि यह फाइनल प्रॉडक्त होता क्या है इंटर्मेडिट प्रॉडक्त होते क्या है इसलिए मैं एक डिस्कॉशन आपके आगे लेके आया हूं देखें इंसिट्यूट की मॉड्यूल आप पढ़ेंगे तो यह बेसिक कॉंसेप्शल बाते उन्होंने नहीं बताई है करेक्ट इतना आसानी से आपको बुक में नहीं मिलने वाला इसलिए मैंने चीज़ों को कट्शॉट टिकर के सिंप्लिफाई किया है देखें उच्छा को इस डिखें लिएंगे व sürदोह को बिचने दो चाहिए है जिनको म्यूजक करते हैं सब्सक्राइब स्क्राइब इस डाम कॉuito शुक्राइब घूर करने कर आवτα के द स्टॉच गूंसर्विचा इन शुक्त प्शंच काया जुट मैंने के करने कि इस टेल्रों के के लिए यह फोर मेंने पर्चिष किया बस बेचने के लिए इसे एम ट्रेडिंग विजनस बोलते रिसेल परपस बोलते हैं करेक्ट इसने मेरा अब्जेक्टिव बपस बेचना है से वा अब डियेट घ्रफोर यह एक इंटरमीडियर गूट्स होगा करेकर एक और डिख्योंब बताये जेक겠어 मिठाई के दुकानम सब गए कर económοι ना कोई फेस्टिवल होता है मिठाई हरे थी को मिठाई मिठाई आप करो हम मिठाई वालए हैं तो मिठाई के दुकान में हमें मिठाई बनाने के लिए क्या क्या चीज़े चाहिए हम ये बहते हैं य से बना के इंगाले इस इसे बना के निधाई न करते हैं यानील कि61 परिछ इन सब को मिक्स के एक मिठाई बना दी यानि कि इन गुट से फर्दर प्रोड़क्शन किया मिठाई का और उस मिठाई को बेच दिया तो कहना क्या चाहता हूं मिल्क मावा और चीनी यह तीनों इंट्रमीडियेट है और जो बनीवी मिठाई फाइनल है सिर्फ मिठाई नाइशन का पार्ट बनेगी वो तीनों नहीं बनेंगे सर ऐसा क्यों क्यों कि मिठाई में उन तीनों का कॉस्ट अल्रेडी आ चुका है प्रट एक चीजे हमें समझना जरूरी है जो इंट्रमीडियेट अमने पर्श्च किया जब एक बार मनें उससे मिठाई बना ली तो क्या वापस सेम मिल्क को उसक करके मिठाई बना जा सकते है क्या क्या नाइ स्कृत इस यूट इस फिन्स इस पंपिलिट तो देर्फोर और intermediate को हम क्या मानते हैं, तो single use goods होते हैं, जैसे की again milk जैसी चीज़ है, correct, उनको, या एक simple example, एक और समझना होते है, textile का producer है, उस textile के producer ने यान खरीदा है, धागा खरीदा है, कपड़ा बनाने के लिए, अब वो एक धागे से एक ही कपड़ा बन सकता है, वो एक धागे से multiple कप होते हैं, intermediate goods and final goods, intermediate goods, दो तरह के for resale and for further production of goods and services, but जो सिर्फ एक ही बार use होने होते हैं, final goods क्या होते हैं, सबसे पहले लिखा है, consumer goods and services, आप और हम, जो आम जिंदगी में हमारी goods and services खरीते हैं, वो generally finally होते हैं, sir कैसे एक example लिए, for example, जब मैं ये shirt खरीदा, क्या इस shirt को वापस बेचूंगा क्या, नहीं, इसे तो मैं यूज करने वाला हूँ, खुद के purpose के लिए, hence, ये कैसे goods होते हैं, final goods and services, sir, हमने must गर पे एक TV खरीदी है, TV पे हम हमारा matchless देखेंगे, correct, serial movies देखेंगे, क्या आप उस TV को बेचने वाले हो गया, नहीं, क्या कोई further production होने वाला है, नहीं, therefore, ऐसे goods को क्या बोलते है, final goods and services और consumer goods, अब consumer goods में भी 4 तरीके होते हैं, एक दम simple simple सुनते जाओ, durables, durable goods, जैसे की, TV, fridge, air conditioners, ये सारे goods एक लंबे दौरान के लिए चलते हैं, 5, 7, 10 साल के लिए चलते हैं, hence, इने durable goods बोला आता है, next, semi-durable goods, semi-durable goods मतलब जैसे की हमारे कपड़े, अब कपड़े 5-10 साल तो चलते नहीं है, 2 साल, hardly 2 साल, 2 साल जितना एक कपड़ा चलता है, depending on उसका quality, कुछ-कुछ तैसे होते हैं, एक wash में पोचा बन जाते हैं, right, therefore, इने बोला था, semi-durable goods, अगला है, neon-durable goods, जैसे की, आपने एक chips का packet खरीदा, खोल के खा गए यानि कि वो durable नहीं है, वो खतम हो जाएगा, and next is services, कि हम कोई services consume कर रहे हैं, तो वो भी यहीं पर आती है, right, अभी एक discussion करना जरूरी है, ध्यान से सुनना, भाई, इस बार हम मिठाई की दुकान वाले हैं, इस बार मिठाई, मिठाई तो बनानी है, पर अगर आपने ध्यान मिठाई की दुकान में हम जाते हैं, तो उसका एक fridge पड़ा होता है, उस fridge के अंदर मिठाई showcase कीवी होती है, वो bulging जा एक fridge होता है, correct, जिसमें वो सारी मिठाईयां वो लगा के रखता है, let's talk about that fridge, वो fridge, intermediate माना जाएगा या final माना जाएगा, right answer it, उसे final माना जाएगा, ऐसे goods जो हम बिजनस में purchase करते हैं, जिससे further production तो करने वाले हैं, but single use नहीं, multiple use, जैसे कि वो fridge हो साल हो साल उसे करने वाले हैं, correct, तो basically ऐसी कोई चीज हम जो हम बिजनस में खरीदते हैं, और उसे एक साल से जादा हम बिजनस में बापडने वाले, उन सब चीजों को क्या बोलते है आपने textile कपड़ा बनाने के एक factory लगई, तो उस factory में machinery तो चाहिएगी, हो जब machinery होती है ना, उन machinery को final मानते हैं, क्योंकि उससे further production तो हो रहा है, but single time नहीं हो रहा, multiple time होगा, आप साल हो साल उस machinery को use करने वाले हो, hence उन्हें final goods and services माना जाता है, इस point को ध्यान रखना मैं वापस बेचने के लिए, फोन क्यों खरीदा, वापस बेचने के लिए, यानि कि मेरा purpose resell है, resell, therefore यह intermediate goods है, यही same phone मैंने खरीदा, but personal purpose के लिए, इस purpose के लिए, personal purpose के लिए, hence यह final goods and services है, अचा डॉली चाहे वाला जब दूद खरीता है न, उसके लिए वो दूद intermediate है, पता ह क्यों, क्योंकि वो उससे चाय बना के Bill Gates को पिलाने वाला है, यानि कि वो चाय का outcome करने वाला है, but जब यह milk हम लोग purchase करते हैं, तो हमारा objective कोई resell, resell कुछ नहीं होता, एक household का, hence वो एक final goods and services है, मैं बताना क्या जाता हूं, एक ही goods, intermediate भी हो सकता है, final भी हो सकता है, पर depend करत है कि हम उस product को use कैसे कर रहे है, उस product का use क्या है, या बात सब्सक्राइब में आती है, एक phone, intermediate भी हो सकता है, final भी हो सकता है, depending अपन उसका use क्या है, तो national income में हम कौन सा product, कौन सा goods लेके जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ final goods, intermediate goods की जगा नहीं होती, और इसका reason simple है, क्योंकि final goods के intermediate का cost already आ चुका है, next up, इस हमने बोला था, final goods and services produced, तो sir, production word का मतलब क्या है, अब sir, हम तो CA कर रहे है, नाम में ही accountant है, तो एक simple सवाल आप लोग से बूचता हूँ, late से हमारा opening stock 50 unit का है, देखो मैंने लिका है, 50 unit का है, production हमने किया 100 unit का, and sales कर दिया 140 unit का, बताओ closing stock कितना है, 10 unit का closing stock है, कर एक simple है, चरीए कि आप पूच रहो, सवाल ही आया, कि national income में कौन सी value लेके जाए, opening, closing, production या sales, कौन सी value लेके जाए, देखो अगर कायदे से सोचोगे, तो opening और closing का तो relevance भी नहीं है, उनको तो क्यों ही लेके जाएंगे, बात आती है, दो की production या फिर sales का, national income में हम production लेके जाते हैं, क्या लेके जाते हैं, production, हमें sales से मतलब नहीं होता है, हमें सिर्फ इस से मतलब है कि हमारा देश कितना production करता है, कितनी goods and services बना रहे है, क्योंकि that is the real income, जितना जादा production होता है, वो दिखाता है कि हमारा देश कितनी तरक्की कर रहे है, hence national income में कौन सी value ल already closing stock is equals to opening stock plus production minus sales अगर इसी same formula से हमें production का value निकालना है तो क्या निकाल सकते हैं क्या सर हम champions है हम तो बिलकुल निकाल सकते हैं सर बताईये कैसे निकालेंगे therefore production is equals to sales plus closing stock minus opening stock and closing stock minus opening stock को प्यार से क्या बुलाते हैं changes in stock I hope अब तक discussion समझ आ रहा है हम लोग क्या बाते कर रहें एक बार क्विकली बता देता हूं हम पढ़ रहें unit 1 national income accounting unit 1 में हमने बोला कि भाई किस ने दिया था तो दो आदमी रिचार्ट स्टोन साइमन कुजनेट इंडिया में कौन करता है CSO करता है मैंने बोला national income सुनते हैं हमने अक्सार एक वर्ट सुना है GDP तो GDP का definition समझा और उसमें कुछ-कुछ वर्ट्स थे वह हमने समझने शुरू किया थे मैंने आपको money value का मतलब समझाया financial year का मतलब समझाया और साथी में मैंने आपको यह भी बताया कि भाई यह यहां पे इसका formula क्या है correct next अब यह समझना है कि sir national income calculate कैसे होती है correct जो आपने बोला कि sir यह 4 trillion dollars का हमारा इतना बड़ा national income है यह calculate कैसे होता है please let us know देखो जबी भी इतनी बड़ी बात होती है तो कोई भी चीज calculate करने का एक तरीका नहीं होगा multiple methods होंगे और multiple तरह की values आ सकती है based on certain assumptions correct इसी चीज को based रखते हुए हमारा national income भी पता है आप तरीके का calculate होता है यानि कि एक चीज को measure करने के लिए आंट numbers है आंट तरीके आंट thought process है तुम एक ही चीज को calculate करके हो correct और इन्हे calculate करने के तीन तरीके यानि कि eight types of national income है आंट तरीके चीज को measure कर सकते है और उस का निकालने के लिए तीन methods है यानि कि there are eight measures of national income और उसे निकालने के लिए हम कितने method use करते है हम एक two into two into two model के बारे में पढ़ेंगे जहां पर मैं आपको यह समझा दूँगा कि यह आंट तरह की national income होती कौन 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 है correct problem को realize करते जाना और यह समझते जाना अच्छा इनके आंट तरीके क्यों है क्यों एक ही तरीके से national income calculate नहीं में होती होती ही तो भाई let's say हम सब काफिये कंए काफिये हजार रुपरे का बिल आया कितने का बिलाया अच् Moment आशा इस मिल में नला ने ऐच्वल क्षोटाजवी ढ़स दो डावा होता है क्षi इस्ती बीजोडावा होता कुंसे value को GDP में consider करें? आपने बोला sir, goods and services produce का money value ले लो, पर कौनसा value ले? 1000 ले या 1050 ले? मतलब inclusive of taxes या exclusive of taxes, कौनसा value लिया जाए? तो हमने बोला दोनों ले सकते हो, अगर आप inclusive value को ले रहे हो, मतलब आप market price की बात कर रहे हो, and अगर आप exclusive value को ले रहे हो, तब आप factor cost की बात कर रहे हो, sir मतलब समझाईए, तो थोड़ा एक detail में discussion करते हो, क्या heading डाला मैंने, market price versus factor cost, market price versus factor cost, एक simple example लेते हैं, suppose कीजी हमने बोला यार, Ola active आजकल बहुत चल रही है, Ola का जो two wheeler आया है, चलो, suppose हम लोग purchase करते है Ola को, तो भाई हम Ola वाले के पास गए Ola के शुरूम में, और उसे बोला भाई सुन, तेड़ा एक two wheeler purchase करना है, बता कितने में purchase कर पाऊंगा, तो उसने बोला यार देखो, एक लाग रुपे मैं आप से लिना चाहता हूं, खित रुपे लेना चाहता हूं, एक लाग रुपे, बोला इस एक लाग रुपे में मेरा सब कुछ आ गया, मतलब मैंने बोला, तो उसने बोला, कि देखो, चार तरह के हमने factor of production पड़े थे, कौन कौन से थे बोली है मेरे साथ चाहत, Land, Labor, Capital, Entrepreneur, Land को क्या चीज़ का payment होता है, Rent का, Labor को wages का, Capital को interest का, and entrepreneur को profit का, बोला, ये चारो तरह के जो cost आपसे वसूलने के बाद, मैं आपसे सिर्फ एक लाग रुपे लेना चाहता हूं, यानि कि आपको उस पता है, ये एक लाग मेरा factor cost है, factor cost क्या होता है, इन चारो का totally तो factor cost होता है, Right, बोला, मैं आपसे एक लाग रुपे लेना चाहता हूं, but है न यार, हमारी भारत सरकार ये बीच में, जो बोलती है कि मुझे आपसे GST भी लेना पड़ेगा, Taxes collect करने पड़ेगे, तो मैंने बोला बाई, बता बाई, कितना लेगा, round of figure कर रखते है, calculation easy रखने के लिए, late से उसने बोला, कि sir, मैं आपसे 20,000 रुपे का GST लोगा, इतने का GST लोगा, 20,000 रुपे का, तो एक लाग रुपे और खुद अपनी जेव में रखेगा, क्योंकि वो उसका factor cost है, 20,000 रुपे वो मुझसे लेत हो रहा है, पर वो उसका Tax है, यानि कि मैं कुछ ना कुछ Taxes भी पे करने वाला हूं, इसे हम बोलते है, Indirect Tax, क्या बोलते है, Indirect Tax, हम सिर्फ और सिर्फ अभी Indirect Taxes की बात कर रहे हैं, हम Indirect Taxes की बात कर रहे हैं क्या, नहीं, सिर्फ Indirect Taxes, GST जो basically हम समझते हैं, तो उसने बोला कि सर देखो टोटल 1,20,000 होता है, बट है ना अभी इलेक्ट्रिक वेहिकल्स में हमारी बारत सरकाश सब्सीडीज भी देती है, यानि कि कुछ कॉस्ट वो लोग बियर करने रेडी है, मैंने बोला अच्छा वा, तो उसने बोला सर आपको 10,000 की सब्सीडीज में मिल जाएगी, कितने की सब्सीडीज, 10,000 की सब्सीडीज, तो बताओ मुझे नेट पेमेंट कितने का करना है, एक लाग रुपे होला वाला मुझे चार्ज करना चाहता था, 20,000 रुपे का टेक्स लग रहा था, यानि कि एक लाग 20,000 हुआ, और अब 10,000 भारत सरकारी पे कर रही है, यानि कि मुझे नेट एक लाग 10,000 पे करना पड़ेगा, इसे क्या बोलते है, market price, तो आप GST को, आप सॉरी, national income को factor cost भी निकाल सकते है, and national income को market price में भी निकाल सकते है, correct, तो देखे, यही लिखा है, market price क्या होता है, जब factor cost में मैं इंडरेट taxes को add कर दू, क्या बोला मैंने, जब factor cost में मैं इंडरेट taxes को add कर देता हूँ, तब मुझे क्या मिलता है, market price, तो यहाँ पर word उसकिया है, मैंने NIT, NIT मतलब net इंडरेट taxes, NIT मतलब क्या होता है, net इंडरेट taxes, जबी भी तुम word net सुनते हो, मतलब कोई चीज में से कुछ minus हुआ है, net word क्या होता है, कोई चीज में से कुछ minus हुआ है, हमने यहाँ क्या word उसकिया है, net इंडरेट taxes, मतलब की यहाँ पर इंडरेट taxes में से कुछ minus हुआ है, तो basically क्या minus हुआ है, subsidies minus हुई है, जैसे कि देखो यह ओला वाला example, हमने क्या किया, factor cost में net NIT को add कर दिया, so net NIT हमारा यहाँ पर क्या था, net NIT हमारा यहाँ पर 10,000 था, net NIT मतलब, इंडरेट taxes minus subsidies, I hope easily समझ आ रहे है, right, अब देखें, इंडरेट taxes और subsidies के भी है ना, institute ने दो पार्ट बांटे हुए है, बोला दो तरह के होते हैं, पहला जो production पर लगे, and दूसरा जो product पर लगे, पहला जो production पर लगे, दूसरा जो product पर लगे, मतलब सर मतलब, let's say आप लोग कुछ food based product बनाते हैं, अब वो product को बेचोगे तो GST तो collect करने ही वाले हो, बट वो product बनाने के लिए भी क्या आप लोग को कुछ licenses लेने पड़े होंगे, बिलकुल, correct, जैसे आज हम this world में ले रहे हैं तो हमारे सारे businesses लगबग बहुत regulated है, तो हमें तरह तरह के license रहने पड़ते हैं, तो institute ने भी बोला कि दो तरह के taxes होते हैं, production पर लगता है उसको बोलते है license taxes, licenses fees and product पर लगने वाले को हम GST बोलते हैं, correct, यह बात हमें already समझ आ गई, okay, अब यहाँ पर एक concept है पर उस पर जाने से पहले एक sum ट्राइ कर लेते हैं, देखते हैं आप लोग को समझ आया नहीं, मैं बोलता हूँ factor cost 500 रुपए कितना रुपए 500 रुपए का factor cost है, indirect taxes, indirect taxes let's say 50 rupees है, subsidies, let's say 25 का है, क्या आप calculate कर सकते है market price क्या होगा, simple होता है, factor cost plus NIT, factor cost कितना है 500, तो लिग देता हूँ 500, NIT कितना है 25, sir कैसे है 25, indirect taxes minus subsidies, तो plus 25 कर दूंगा, hence answer कितना हैगा 525, एकदम simple, correct, यानि कि दो levels पर calculate कर सकते हैं, या तो factor cost पर calculate कर लोगा, फिर market price पर calculate कर लो, अब institute ने एक बस concept डालाग है, जो MCQ standpoint से हमें समझ के रखना है, correct, institute ने बोला, base price कर के भी कुछ होता है, मैं एक simple diagram से आप लोग को समझा देता हूं, देके सबसे वहले factor cost होता है, इस factor cost में नाही कोई indirect taxes है, नाही कोई subsidies है, there is no indirect taxes, there is no subsidies in this factor cost, ठीक है, अगर इस factor cost में आप कुछ add करते हो, क्या add करते हो, plus production tax, क्या add किया, production tax and कुछ minus करते हो, क्या minus करते हो, production subsidies, अगर ध्यान से सुन रहे हो, मैंने product taxes की बात ने की, मैंने सिर्फ production taxes की बात की और सिर्फ production subsidies की बात की, तो आपको मिलेगा base price, अब एक ही चीज़ बचिए, क्या बचा है बताए, plus product tax minus production product subsidies, जब यह करोगे तो क्या में लेगा market price, तो basically बीच में concept आ गया, और base price में production taxes and production subsidies की बात करते हैं, और जब base price में हम product tax and product subsidies ले ले लेते हैं, तब हमे market price बलता है, एकदम simple, यहाँ पर मैंने formula लिखा है, 2 minute लेकर इसे देख लेज़े, Now, मैंने आप लोग को बोला था, मैं एक चीज़ पर वापस आऊंगा, चलो इस पर वापस चलते है, लेते हैं अम इने national income में तो एक और दुविदा राइज होई, दुविदा क्या राइज होई, कि एक लाग रुपे का मशीन खरीदा एक लाग रुपे का मशीन खरीदा, एक लाग रुपे का मशीन खरीदा, and by year end उस मशीनरी का वैल्यू सभाविक सी बाते कम हो गया होगा, and accounts में इसे depreciation बोलते हैं, correct, तो लेट से 20,000 का depreciation लग गया मशीनरी पे, मशीनरी खरीदी तो एक लाग पे थी, अब ये मशीनरी का वैल्यू कितना होगे, 80,000, दूविदा ये rise हुई, कि एक लाग ले या 80,000 ले, देखो मैं वापस बोल रहा हूं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूं, एक national income और निकालने के बहुत तरीके हैं, नहीं लेना है, नहीं लेंगे तो factor cost लेंगे तो market price, दूसरा, वैल्यूस कॉंसी लें, मशीनरी की, before debris और after debris, तो एक और आया कि दोनों लेलो, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई लोड नहीं है, दोनों लेलो, therefore, अगर हम, inclusive of depreciation ले रहा है, यानि कि depreciation को deduct नहीं कर रहे है, हम gross value को consider कर रहे है, और अगर gross में से debris चला जाता है, तो हमारे पास net values आती है, simple, gross पर, gross level पर मतलम निकाल रहा है, मतलब तुम लोग ने depreciation को consider नहीं किया है, और अगर net values पर निकाल रहा है, मतलब debris को consider किया है, simple, तो देखें वो 2 x 2 x model पे वापस आते हैं हमने बोला market price और factor cost पे निकालना है done इन दोनों पे निकालने के बाद हमने बोला कि ये दोनों ही या तो gross values पे निकल सकती है net values पे निकल सकती है अब बात ही आई कि भाई ये domestic निकलेगी या national लेकलेगी मतलब सर क्या है डंग से समझाईए correct तो देखो पहले तो ये आप समद्द गेंगे कि net value क्या होता है gross value में से जब हम depreciation को minus कर देता है and depreciation के बहुत सारे नाम होते हैं कोशन में जैसे कि replacement of fixed capital correct current replacement cost of fixed capital तो जहाँ पे भी तुमें fixed capital का कोई replacement cost जैसा word दिखता है उसका basic मतलब depreciation ही है correct इसके मैं practical sums भी नहीं ले रहा हूँ क्योंकि बड़ा असान है क्योंकि मैंने आपको बताई दिया है अब बात आता है domestic income and national income देखो 2 into 2 into model जल रहा था पहले 2 को हमने discuss किया फिर हमने इन 2 के अंदर और 2-2 values को discuss किया यानि कि 4 हमारे हो चुके है अब इन 4 के अंदर और 2-2 को discuss करना है therefore हम total 8 पर पहुंचने वाले है correct तो देखो income national level पे निकलती है income domestic level पे भी निकलती है क्या मैंने word use किया income national level पे भी निकलती है sir मतलब क्या होता है देखो domestic income मतलब होता है इंडिया की income domestic income मतलब इंडिया की income and national income मतलब इंडियन्स की income किसकी income? इंडियन्स की income domestic income मतलब इंडिया की income and national income मतलब इंडियन्स की income sir मतलब समझाईए जैसे अभी आपने जब GDP का उपर definition लिखा था आपने लिखा था विदिन धी domestic territory तो सर इंडिया की domestic territory क्या है जरा सोचे तो कितने states इंडिया में इंडिया has 28 states क्या कुछ union territories भी है बिलकुल इंडिया has 8 union territories कुछ पानी का हिस्सा भी हमारा है यह जितना भी भी हिस्सा है अठाई state और union territories कुछ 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 पानी का हिस्सा इस जितने भी जो production होता है जब उस production का total मारते है तो वह एक इंडिया की income है किसकी income है इंडिया की income है अब हो सकता है इंडिया में को बुसरें के प्लेइटर इंडिया में क्या आ कि इंडिया की याझि कि इंडिया की इंडिया की इंटारी कोई नगे गुक्त में तो है क्रेंड वी कि इंडियों med नियुए माईटिनियीह मतलबम अहिमसीट्र मतलब हैं सिर्फ इंडिया में काम करें या बाहर काम करें हो प्रीजरेंट की सुचल को जा के इंकम सब्सक्राइब आए अपनी income in India or save the income in India India में रहता हूं और इन तीनों काम में से कुछ एक भी करता हूं तो मैं इंडिया का resident बन जाता हूं simple है कैसे निकालते है formula देख लो national income is equals to domestic income को लो उसमें plus कर दो NFIA को किसको plus कर दो NFIA sir NFIA मतलब factor income from abroad में say factor income to abroad minus कर दो तो देखो NFIA का full form क्या होता है net factor income from abroad NFIA का full form क्या है net factor income from abroad और यह निकलता कैसे FIFA minus FETA FIFA मतलब factor income from abroad इसमें से minus क्या करते है factor income to abroad मैं ज्यादा इसमें conceptory deep dive नहीं कर रहा हूं क्योंकि हमें इसको revision purpose के लिए रखना है and short and speed बना के चलना है आपको बस इतना आद रखना है कि अगर हम domestic income पे और हमें domestic से national पर जाना है तो हमें FIFA को add करना है फीटा को minus करना है क्या दनोंती यह बात सब को right therefore जब आप इन सब लेवल पे हमारी national income को निकाल लोगे तो total आंट चीजों की बाते होगी कितनी चीजों की बाते होगी आंट चीजों की क्विक्ली एक बार देखते चाते क्या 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 मैंने अभी आपको बता दिया है कि देखो ऐसा को discuss किया दा market price factor cost या दाता है फिर अमने बोला gross level net level पे निकलता है और फिर domestic product निकल चकता है national product निकल चकता है अगर हम एक ऐसी income निकालते है बहुत द्यान से सुनना जो मैं समझा रहा हूं अगर हम एक ऐसी income निकालते है जिसमे हम gross values को ले रहे मतलब की depreciation minus नहीं कर रहे है secondly हम domestic product ले रहे है यानि कि सिर्फ इंडिया में बनाईवी चीजों को ले रहे है और उन बनाईवी चीजों का market price ले रहे है तीन चीजे बुली मैंने gross value को national level पर निकालते है यानि कि इंडियान की income निकालते है और market price पर निकालते है बता है हम कौन सी value निकाल रहे है G, N, P, A, T, M, P मतलब gross मतलब depreciation नहीं किया national product मतलब की इंडियान की income मतलब की first word gross नहीं होगा first word net होगा अगर domestic level पर निकालते है तो gross domestic product sorry net domestic product at market price correct net domestic product at market price और अगला क्या होगा net national product at market price तो ऐसे कुछ कुछ तरह की income निकलते है मैं कुछ एक बार नाम ले लेता हूँ GDP at MP, GNP at MP, NDP at MP, NNP at MP, GDP at FC, NDP at FC, NDP at FC, ÑN NP at FC, यह ARN तरह की income है अगला हम national income एक निकालने के कितने types की national income निकाले है हम ARN तरह की, यह सारी की सारी पते है किसको को represent कर रहे है हमारी देश की income को किसी हम मारकेट प्राइस टे सब्सugoitte सब्स이지 करते कि अधर किक्रेặt की किसी ना किसी मांना पाड़ेगा और किसी ना किसी को दो मानना ही पड़ेगा Hence हमारी institute ने बता है कि हम NNP at FC को बता हिए क्या मानते है national income and NDP at FC को क्या मानते है domestic income यानि कि अगर question बोले कि national income निकाल के बता हो तो तुम पता है क्या निकाल रहे होगे NNP at FC करेगा institute यह चीज़ तुम्हें बोलेगा national income निकालो तब याद रखना NNP at FC पूच रहे हैं वापस इंशिट्वीर पूचे का domestic income निकाल के बता हो तो तुम्हें पता है क्या निकालना NDP at FC क्या बात सब्सक्राइब मतलब इंडिया के domestic territory में हुआ वा production national income मतलब इंडियन्स ने किया वा production एक simple example से यह इसको close कर देता हूं For an example Suppose करो यह इंडिया है यह इंडिया है और यह rest of the world है Example simple रखते हैं इंडिया है and rest of the world है भाई इंडिया में क्या हम जैसे इंडियन्स हैं जो इंडिया में रहते हैं करके काम जिए हुए चपोज करो हमसब मिलगे 15 कम आते कि 15 यह पनरा घंट कर cabin एंडियन नहीं इंडिया में कि इंडिया में कितना क्या सुंसर्ट इंडिया में से कहला करें तो क्या उस이면 इंडिया Chung प्रोडक्षिन कर रहा है यह मतलब है कहां प्रोडक्षिन हो रहा है अगर इंडिया में हो रहा है तो उसको ले लेंगे लेट्स सपोस कि वाई विराать खोली से गया और उसने यूएसधे में कोच बिजनेस किया और बिजनेस क्रने से उसने छहे लाग कर इन्कम कैहां कित्ने का इनिकम क्या छहे लाग की अच्चा क्या विराट कोली हमारा बट क्या ये 6 लाग हमारी domestic territory में आएगा नहीं ये तो USA में हुआ है पर क्या ये national income में आएगा हाँ क्योंकि national income में पता है किस से फरक पड़ता है सिर्फ और सिर्फ resident यानि कि हमारा national income मालूम कितना होगा 15 लाग क्योंकि national income मतलब इंडियन काम करते है तो 15 लाग प्लस कितना होगा 6 लाग हैंच आंसर कितना हैगा 21 लाग तो सुनिए मेरी बात पता है हमने क्या किया national income निकालने के लिए domestic income domestic income अमने कितनी निकाली थी 20 लाग तो 20 लाग लिख लेते 20 लाग में मैंने क्या बोला फीफा को आड करना फीटा को माइनस कर देना अब एक सिंपल सी चीज सोचो हम क्या निकालना चाहते है national income national income मतलब देश वासियोंने कितना कमा है इंडिया में बार हम शुरू कर रहें इंकम से तो डॉमेस्टिक इंकम में तो यह 5 लाग अल्रेडी इंक्लूड़ेड है हमें इसे अटाना पड़ेगा और इस 6 लाग को जोड़ना पड़ेगा यानि कि हम पता है प्लस करते हैं फीफा को फीफा को फीफा मतलब अभैक्तरि इंकम फ्रांव और क्या फिराटको हमारा प्राक्टरार हो यह हश्तने इंकम की हा यह भाहर के मैं है एंस फेक्टर इंकम फ्राम अब्राद को एड़ किया तो ची-अर अर उसको क्या कर देंगे मिनronics तो simple, पता है, हम क्या करेंगे, plus 6 lakhs, minus 5 lakhs, which gives us 21 lakhs. I hope basic concepts clear हुए हूँ, correct? यह थी basic basics ही बात है, एक बार मैंने एक summary, जैसा आप लोग के साथ बनाने की कोशिश करूँगा, ताकि clear हो जाए, देखो, अगर question में, हमें net values dv होती है, और हमें gross values निकालने को बोला होता है, क्या बोल रहा हूँ है, अगर net values dv होती है, अगर gross values निकालने को बोला होता है, तो बता है, हम क्या करेंगे, plus करते हैं depreciation, we add depreciation, अगर gross value से net पे जाना है, तो हम minus करते हैं depreciation को, minus करते हैं depreciation को, next, अगर domestic से national पे जाना है, तो हम plus करते हैं NFIA and अगर national से domestic पर जाना है तो हम minus करते हैं NFIA यह formula के साथ खेल रहा हूँ है अगर मैं factor cost से market price की तरफ जाना जाता हूँ तो मैं plus करूँगा NIT को net in rate taxes को but अगर मैं market price से factor cost की तरफ जाना जाता हूँ तो मैं minus करूँगा NIT को इस चीज को मैं sum के तरफ भी समझा देता हूँ मैंने क्या बताने के कोशिश किया suppose करो question मैं आपको GDP at MP दिया हूँ है बोला है GDP at MP 2000 और बोला है NNP at FC निकालके बताओ ठीक है मतलब उन्होंने gross values दे दी हमें और हमसे मांगा net values है हमें domestic values दे दिया है हमसे मांगा net values है हमें domestic values दे दिया हमसे मांगा national values है और हमें market price दे दिया है हमसे मांगा factor cost है correct तो ऐसा कुछ वो लोग ने sum दिया है हमें से net पे जाना है यानि के पता depreciation क्या करेंगे minus हैंस डेपरी करेंगे minus डेपरी कितना है 300 रुपया minus अगला हम domestic पे हमें national पे जाना है हम domestic पे है हमें national पे जाना है तो कैसे करेंगे let's say मैं उने बोल दिया NFIA 500 है कितना है 500 तो NFIA 500 है मतलब domestic से national में जाना है तो हम क्या करते हैं plus करते NFIA को तो plus कर देंगे 500 MP से FC पे जाना है तो NIT चाहिए let's say NIT 200 है कितना NIT 200 200 नहीं इसको change कर देते figure को इसको रख देते 300 अब MP से FC पे जाना है यानि कि MP से FC पे जाना है तो NIT को माइनस करेंगे तो माइनस कितना कर देंगे 300 हैंस हमारा आंसर बताइए कितना आएगा 1900 डन इस टाइप के समझी आप से पूछे जा सकते हैं देख अब तक मैंने आपको क्या बताया आंट तरह की नाशनल इंकम निकलती है पर इन नाशनल इंकम को निकालने के तरीके कितने तरीके हैं तीन और इन तीन तरीकों पर जाने से पहले हमें concept पढ़ना पड़ेगा जिसका नाम है circular flow of income correct circular flow of income मतलब क्या है income circle में गुमती है income किसमें गुमती है circle पे देखो तीन phases होते हैं कि एकनोमी में पहले production होता है production से income बढ़ती है और income से खर्चा करते हैं एक simple बात बताता हूं कि सबसे पहला का हम production करना होता है अगर हम production करेंगे तो production से income generate होगी यानि कि एक business में revenue आएगा production से अब वो revenue का बताओ क्या होता है वो factors of production में बढ़ जाता है यानि कि rent wages interest and profit ये बोल के वो पैसा income distributed आती है वो income किसको मिलती है household को मिलती है क्योंकि हमें पता है factor of production का owner होना होता है household and वो income बाद में खर्चा हो जाती है पर एक चीज समझो जितना production होगा लेट से 100 रुपे का production हुआ तो income भी कितने का बटेगा 100 का तो बटेगा जितने का revenue generate होगा उतने का income होगा और जितने का income होगा उतने का खर्चा होगा hence natural income को तीन जगा पर निकाल सकते हो या तो production level पर निकाल लो या income level पर निकाल लो या consumption level पर निकाल लो आई होग चीजे समझ आ ही हो यानि कि थीन तरीके निकालने के अब बिफोर गूइंटो अधिमेट्स हमें एक सिंपल डिफ्रेंट समझ ना है एकनोमिकल अक्टिविटीज और नॉन एकनोमिकल अक्टिविटीज एकनोमिकल अक्टिविटीज क्या होती है तो आप उचर्ट को लेते हो और पैसे देते हो यानिकि घर ऐओ पैसे कहली है तो क्या बोला गया एक अब भी भी Goods ग अभी बीज दो gettin सपाइक चरते हो, इसके सामने पैसे देते हो उसको बहते है इकननओन नन और ओन धाई का कहूता है वह अग्तिविटीस तो है ऑन जान जान पर वे या तो सिर्फ गूत सर्फ गूत जान सर्विशज्जजी एक्सेंज होग है या तो सिर्फ goods and services exchange और यह पैसा एक्षेंज नहीं हो रहा है या फिर सिर्फ पैसा एक्षेंज हो रहा है goods and services exchange नहीं हो रही let's say for an example भाई रात को मैच्स है इंडिया का तुमने तुमने तुमारे दोस्ते एक बेट लगाया शर्त लगाई कि भाई इंडिया और से उस्टेलिया का मैच से उस्टेलिया जीती तो मुझे रुपए देना इंडिया जीती तो मैं तुझे रुपए दूँगा अब क्या इसमें कोई goods and services exchange नहीं सिर्फ money exchange माल लो तुमारे घर पर रिष्टेदार आये रिष्टेदार आये तो नाश्ता पानी कराने के बाद तुमने जाते जाते उनका पाऊ चुआ और पाऊ आशिरवात के लिए नहीं लिफाफे के लिए चुआ और वो तुमें लिफाफा दे तुमारी इच्छा दे और उनने तुमें लिफाफा दे दिया क्या money का exchange हुआ money तो में मिल गया बट क्या तुमने को गुड्स और सर्विसे नहीं दिया क्या नहीं इन्हें क्या बोलते नौन इक्नोमिकल अक्टिविटीज का एक्जाम्पल ए ट्रांसफर पेमेंट्स तरांसफर पेमेंट्स क्या होते हैं जैसे कि हमारी भारत सरकार पें क्या स्वारत सरकार को सामने कोई सर्विस मिल रही है नहीं हैंस पेंशन के एक तरह का ट्रांसफर पेमेंट बताना क्या चाहता हूं इकनोमिकल अक्टिविटी जहां पे गुड्जन सर्विसेज एक्सेंज होते हैं पार मनी उन्हें नाशन इंकम पे इंक्रूड किया जाता है कि मेथोड किन कौन से कौन से नाशनल इंकम के तो लेट गो तु इंकम के घोड़ेज थो सबसे पहला मेथा वह में इसकर ना वाल्यू अधड करने वाले हैं एक स्पल सा एग्जाम्पल रखते यहादे वो इग्जाम्पल जो आपको मैंने बताया था प्रोडुक्शन के बनाया और कपड़े वाले ने हजार का पड़ा बनाया और अपन सब ने डिस्टेस कर ढिया था है जो नाशनल इंकं का पाट बनना चाहिए और आप सबने सीधा मुझे एक आंसर बता दिया था कि सर हजार इस दी आंसर बट एक चीज समझो एक सेगंड पहले तो पढ़ क्या रहे तीनों में अब में अब में हमने सबसे पहला में उठा लिया जिसका नाम है वाल्यू अधिर में यानि कि हम प्रोडक्शन की बात कर रह दोजानी है हम तो सीधा लाष जो क्लोथ बताता है जो क्लोथ बनाता है रहे दोक्लोथ वाल्यो के पास जाएंगे और उससे बोलेंगे तेरा उटपूट का वैल्यू बता कितना है वो बुले का हजार अभाजार को मालें खराब निलेगा कॉटन यान वाले को कि यार मैनत हमने की और इजज़त उसको मिल रहे है इसी चीज़ को सॉल्ट करने के लिए अधा वैल्यू अधाड अधाड ने क्या बोला भाई कॉटन क यान की विज़त आतलय इज़त कैसे हैं हमने को बता तुनने कितने का प्रडेक्शिंग कहा उसने भींड सब्सकूल greater तो पता है। उसने का वाल्यड किया 500 का फिर हम यान वाले के पास गये। चान वाल्य है। लुट सिर्फ तेरी वज़े से कितना हुआ है उसने बोला तेखो 500 परचेज किया था कॉटन मैंने वैल्याइड किया 300 का अम बोला ठीक है हम गई कॉटन वाले के वाज क्लोथ वाले के वाज क्लोट वाले से पूचा भाई तेरा क्या है बोला सर हजार का आउठवूट है में नहीं वैल्यु अडिट बता तो इसने बोला एक हजार रुपय का मेंने आउठू प्रिट पर अंसो का तो मैंने किसी इस method को क्या बोलते है value added method ध्यान रखना value added method को use करने से GDP at MP या फिर GVA at MP निकल के आता है क्या done होती है यह बात सबको right formula क्या है sir value of output पकड़ो उसमें से minus कर दो intermediate consumption simple value of output यानि कि 500 and 1000 पकड़ो यह मारा value of output है इसमें से minus कर दो intermediate consumption यानि कि 500 रांसर तो जो answer आएगा वो तुम्हारा क्या होगा GDP at MP correct sir value of output मतलब क्या है दो चीज़े sales plus changes in stock यह मैंने बात आपको बाले बताई थी sales दो तरह की हो सकती है एक domestic sales and exports so therefore domestic sales plus exports and closing stock and minus opening stock come changes in stock बोलते है intermediate consumption क्या हो सकता है या तो purchase किया हो या expenses हो and purchases अगें दो तरह के हो सकते है domestic purchases या फिर imports यह थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आप लोगको formula अब इस method को solve करते time हमें कुछ-कुछ चीजों का ध्यान रखना है बुला इस method में कुछ-कुछ चीजे इंक्लूड होती है पहला ओन अकाउंट production of fixed asset by government enterprise and household यानि की कुछ ऐसे fixed asset जो हमने खुद ही developed कर्डी और market से जाके नहीं खरीदे उन्हें इंक्लूड करना दूसरा imputed value of production of goods for self-consumption एक simple चाइग्जांपल मानलो एक फार्मर था एक फार्मर ने हजार कीजी का production क्या total market मुशन असी के जी बेचा और बीश के जी अपने परिवार के लिए रख लिया मुद्धा ये उठा कि कौनसी value को लेके जाए 100 याशी याद 20 यानि कि 80 तो लेके जाएंगी साथ ही में 20 यह production जो self-consumption के लिए हुआ है इसको भी part बनाएंगे अगला imputed rent of owner occupied houses मतलब अगर आप business कर रहे हो पर अपनी खुद की जमीन पे अपने खुद के घर पे अपने खुद के प्लेस पे तो आप सवाइक सी बात है महां का इसका rent नहीं चुकाने वाले पट हमें imputed rent निकालना पड़ता है यानि कि ऐसा मानना पड़ता है कि अगर कोई और होता तो वो कितना rent चुका रहा होता है हम ही होते है किसी और की जमीन पे तो कितना rent चुका रहे होते हम उसको भी value में बनाएंगे and changes in stock में अल्रड़ी आपको बात आचुका हूँ तो देखो तीन method पहला value-added method value-added method काउंसी value निकल के आती है gdp at mp मैंने class में भी बताया था आप लोग को gdp at mp से confuse नहीं होने का उसका मतलब gva at mp ही होता है अच्छल में क्या होता है gva at mp को जब प्लस करते हैं तो हमें gdp at mp मिलता है नहीं की gdp at mp is nothing but summation of gva at mp right formula क्या था value of output minus intermediate consumption value of output में दो सीजे sales plus changes in stock sales दो तरह की domestic sales या फिर exports and changes in output closing stock minus opening stock intermediate cost intermediate consumption दो चीजे पर्चेश और expenses पर्चेश के दो पाट्स domestic या फिर imports correct and expenses मतलब by electricity और वो normal चीजों की बार्टरी next method is income method कौंसा method है income method income मतलब कमाई कमाते तो factors of production है तो बताये factors of production क्या का कमाते है factors of production चार चीजे कमाते हैं rent interest profit and wages ये चार चीजे हम दे पड़ी है पताय ये जब चारो चीजों का total मारेंगा तो हमें भी income method से value निकल के आ जाएगे income method से value निकल के आती हो से क्या बोलते है GDP at FC क्या बोल रहाते है GDP at FC सर इसमें क्या क्या लेते हैं इसमें basically 3 चीजे आड करते हैं सबसे पहले compensation to employees हमने हमारे employees या हमारे देश में जितना employees को पैसा मिला है उसको part करते हैं तो पहला चीज क्या लेकर आते हैं compensation to employees compensation to employees में दो चीजे आती है एक wages and salaries in cash and in kind and दूसरा employer का contribution to social security scheme अगला operating surplus operating surplus देखियो operating surplus में 3 चीजे आती है अगें याद रखना क्या पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहें income method income method से कौंसी value निकल के आती है GDP at FC कुछ कुछ चीजों को add करेंगे तो GDP at FC का value निकल का आएगा सबसे पहली चीजी is compensation to employees जिसमें 2 चीजे आती है wages and salary in kind and in cash and दूसरा employer का contribution question देदेगा employee का contribution नहीं लोगे सिर्फ किसका contribution लोगे employer का contribution लोगे फिर लेना है operating surplus, operating surplus में 3 चीजे rent and royalties, rent tangible property में pay किया आता है royalties in tangible property में pay किया आता है फिर किसको add करोगे interest को correct and फिर किसको लोगे profit before taxes को तो operating surplus को add करने operating surplus मतलब 3 चीजे rent and royalty, interest and profit देखो हमने क्या बुला था एक factor of production कैसे कैसे पैसा कमाता है तो तुमने सबसे बहले बोला wages sir wages तो मैंने लिग्टिया wages का नया नाम compensation to employees तुमने बोला से कुछi reaching युड अन्यन जुदन कमाता है Оп पिर थुमने बोला सर कुछi royalty कमाता है Оп तुमने बोला सर कुछi interest कमाता है and कुछ profit कमाता था मैंने बोला sumबना इसका बाइफर्गेशन अम नहीं कर पारे है, मतलग जैसे कि जो self-employed लोग होते हैं, जो खुदी से employed होते हैं, अब वो rent की तरफ क्या कमा रहे हैं, wages की तरफ क्या कमा रहे, interest की तरफ क्या कमा रहे, profit की तरफ क्या कमा रहे, उसका bifurcation अवेलेबल नहीं होगा, hence अब वो सारी income को mixed income बोल देता है, correct, तो जब तीन चीजों को add करते हैं, क्या क्या तीन चीजों को sir, compensation to employees plus operating surplus plus mixed income, इन तीनों चीजों को add करते हैं, अब income method यूज कर रहे होते हैं, income method से value कौन से आती है, NDP at F C, बोलो क्या डन होती है बात, right, बस एक discussion मुझे इसमें और करना है कि ये profit पे, ये जो profit होता है, ये profit before tax है, ये कौन सा profit है, profit before tax, correct, तो sir, profit before tax निकलता कैसे, एक दम simple सा, let's say मेरी एक कंपनी 1000, उसमे 1000 रुपेगा मैंने profit कमा है, ये profit before tax है, तो मुझे ये values लेके जानी है, but क्या असल जिंदगी में मुझे taxes पे करना पड़ता होगा, हाँ, तो मालो मैंने 200 200 रुपेगा corporate tax pay किया है, corporate tax pay किया है, 200 रुपेगा, अब मेरी income कितनी answer, अच्छा मेरी company ने क्या कुछ dividend दिया होगा, हाँ, might भी दिया होगा, मालो मैंने 500 रुपेगा dividend ये दिया, अब मेरी income कितनी है, बताओ 300, इस 300 को retained earnings बोलते है, तो ऐसा बोल दू, retained earnings, plus dividend, plus corporate tax ही मेरा profit before tax है, बोलो हाँ है ना, right, hence profit before tax एक और तरीके से निकलता है, जो कि मैंने यहां पर आपको लिखके बता दिया है, वो तीन चीजों का add करते है, corporate tax, dividend and retained earnings, कुछ note जियान रखना, capital gain, windfall gains, transfer incomes, ये सारी incomes को national income का part नहीं बनाते है, और ये कौन बोलता है हमें, income method बोलता है, और भ sale and purchase of second hand goods, second hand goods पर तो transaction में हमें गेन होता है, मतलब second hand goods का, for example, में पस एक गाड़ी थी, मैंने 6 लाग में purchase की थी, थोड़ा ताइम चलाने के बाद, मैंने उस गाड़ी को 7 लाग में बेच दिया, मिला एक बक्रा चिपका दिया 7 लाग पे, तो एक लाग का profit हुआ, बोला गय क्योंकि जब आपने 7 लाग में बेचा क्या कोई production हुआ गया, यह तो already produced goods को आप बेच रहे थे, hence second hand goods का sale purchase भी पार्ट नहीं बनता है, और यह बात कौन बोलता है, income method, secondly, financial assets के transaction, जैसे कि आपने shares बेचे, bonds बेचे, जमीन बेची, जो financial assets है, इनको बेचने पर जो गेन होता है या इनके वेचे वे transactions को भी हम पार्ट नहीं बनाते हैं, क्योंकि वो already existing assets है, बट एक चीज याद रखना, इन पे लागावा, brokerage and commission पार्ट बनता है, क्योंकि brokerage and commission एक service का charge है, जो की creation हुए ही उस service का, सर क्या बोलना चाहते हो, मानलो मेरा account 0-10 में, 0-10, अब मैंने एक company का share दिया वा था एक लाग रुपे में, मैंने इस एक लाग रुपे के share को मानलो बेच दिया, सर कितने में बेचा, एक लाग बीस जार रुपे में, तो profit कितना होगा होगा है, बीस जार रुपे, हम बोल रहे हैं, इसको नाशले का पार्ट बनाना, क्योंकि कुछ नया creation नहीं ह बट लेट सबोस्ट रुपे में इस मुझसे 500 रुपे का ब्रोक्रिज रेलिया इस चीज़ का, क्या यह पार्ट बनेगा, हाँ, यह 500 रुपे पार्ट बनेगा, क्रेक्ट, आगे डिस्क्रिस करते हैं, इस लाष्ट मेथड और कौन सा मेथड है, expenditure method, क्रेक्ट, expenditure method मतलब पढ़ चुक है, value added method, उससे GDP at MP निकल क्या आता है, फिर हमने बढ़ा था, income method, जिससे NDP at FC निकल क्या आता है, and अब कौन सा method पढ़ रहे है, expenditure method, and expenditure method से GDP at MP निकल क्या आता है, चार चीज़े चाहिए, expenditure method में, कौनसी कौनसी, private final consumption expenditure, यानि कि जो household लोग खर्चा करते हैं, फिर इसको G बोला गया है, फिर gross domestic capital formation, इसको I बोला गया है, and net exports, X-M बोला गया, जब C plus I plus G plus X-M कर दो गए, तब आपको कौन सा value मिलेगा, GDP at MP, मैं आपस बता देता हूँ, GDP at MP, यानि की expenditure method से क्या क्या निकलता है, अगर यार आता हो, तो यह GDP at MP निकलता था, value added method निकलता है, GDP at MP, मैं क्या लते हैं, C, यानि की private final consumption expenditure, फिर G, government final consumption expenditure, फिर I, gross domestic capital formation, बोला गया है, जब क्या लते है, net exports, यानि की X-M, बोला लॉजिकल discussion था हमने in-depth इस पे cover पे गया था but revision purpose के लिए हम इस पे deep dive नहीं करते हुए फटा-फट brush up कर लेते है जी मतलब government का खर्चा on current goods and services क्या government भी goods and services पे खर्चा करती है जी हां correct जैसे कि defense education इन सब पे जो government खर्चा करती उसको भी national income का part बनाते है x-m simple export minus import इसा मैंने notice किया है कि बच्चों को बहुत आई वाले पार्ट में दिखकत आती जो है gross domestic capital formation ध्यान ध्यान से सुनते जाना थे को gross domestic capital formation अगर यही word दियागा है मतलब यह आई है बट इसके कुछ और मतलब भी हो सकते हैं कभी-kabhi question में gross domestic fixed capital formation देते हैं खाली fixed word बीच में डाल देते हैं यानि कि current assets हमने include नहीं किया है सिर्फ fixed assets include किया है तो इस बार current assets को add करना पड़ेगा current asset मतलब की inventories तो यानि कि जबी भी question में gross domestic fixed capital formation दे देना तो उसमें पता जबी बात सबको राइट अब एक चीज यहीं पर बता देता हूं कभी-kabhi question में net domestic capital formation दिया होगा gross नहीं है net जान रख लिए बात को ऐसे value GDP at MP आती है expenditure method से जबी भी net domestic capital formation होगा question में तो मारा answer एगा GDP at MP ndp at MP यहां पर net values आएगी once values आएगी net values आएगी correct and c का मतलब क्या है c का मतलब जो basically हम consumption करते हैं उस चीज की बात की गई है right थोड़े बहुत sums देख लेते हैं इस पर correct sums generally exam में दिखने को हमें कम मिलेंगे but in case दिख जाएंगे तो हम prepared sums को करने के लिए correct देखें question में बुला गया है कि illustration number 13 कर रहे हम module का expenditure method and income method से हमें national income निकालना है बोला था मैंने national income बोलेंगे यह नहीं बताएंगे क्या निकालना है तो national income मतलब बता दो तो क्या होता है NNP at FC अच्छा expenditure method से कौनसी value निकल के आती है GDP at MP and income method से क्या निकल के आता है NDP at FC correct सबसे पहले income method लगाते है income method पे सबसे पहले क्या हमने बोला था क्या निकल के आता है NDP at FC तो NDP at FC में पहले क्या लेता है compensation to employees देखो सबसे पहले क्या दिया है compensation to employees तो ले लेंगे चुपचा 1200 फिर यादे क्या लेता है operating surplus देखो question में directly operating surplus दिया वाय क्या दिया operating surplus कितना है 1820 plus क्या करेंगे mixed income देखो क्या mixed income दिया है हाँ दिया है 700 यानिकि इन तीनों चीज़ों complex करेंगे right तो कितना आता है यह होगा 3720 अब हमारा क्या आ गया NDP at FC देखो FC से FC पर जाना है कुछ नहीं करेंगे N से N पर जाना है कुछ नहीं करेंगे domestic से national पर जाना है बताइए क्या करते है plus करेंगे NFIA को plus करेंगे NFIA को देखो NFIA question में देदिया तो plus 20 hence answer कितना हैगा 3740 done होती यह बात सबको right next expenditure method चली expenditure method solve करते हैं सबसे पहला क्या था private final consumption expenditure देखो कितना है 2000 एक बात बताओ कौनसी value निकल के आती है GDP at MP correct तो सबसे पहले private final consumption expenditure कितना दियावा है 2000 तो चुपचाप ले लेते है 2000 फिर क्या values है government final consumption expenditure देखो क्या दियावा है क्या government final consumption expenditure हाँ दे दिया कितना है 1100 तो ले जाते है 1100 क्यों ndp at MP आएगा क्योंकि यहाँ पर हम net word use कर रहे and last क्या था export minus import यानि कि net exports देखो बैठा का बैठा value देथी 30 तो plus कितना करेंगे 30 बताइए कितना value आता है 8193900 hence हमारा ndp at MP कितना आया है 300 900 का हमारा ndp at MP आ चुका है क्या दनुती है बात सबको बोलो हाया ना right next क्या रुख जाए यहाँ पर क्या निकालना है NNP at FC क्या निकालना है NNP at FC कैसे निकालेंगे सर्थ net से net पर जाना है कुछ करेंगे क्या नहीं domestic से national पर जाना है यानि कि plus करेंगे NFI या बताए NFI कितना था कुछन में 20 का market price से factor cost जाना है यानि कि minus करेंगे NIT को NIT कितना है ढूंढ़िए यह रहा NIT minus करेंगे 120 को तो हैंस हमारा answer कितना हैगा 3800 चेक कर लेते हैं एक बात expenditure method 3800 income method चे तोनों से answer हमारा ठीक हिया है एक बात में अभी बता देता हूं तीनों method चे आंसर सेम आता है इस question में error है इस चक्कर में इन दोनों method चे आंसर अलग अलगा रहा है बट तीनों ही method चे आंसर सेम ही आता है क्या real life में भी ऐसा होता है नहीं due to existence of black money real life में answer सेम नहीं आएगा बट theoretically answer सेम आना चाहिए इस question में answer सेम आना चाहिए था बट answer सेम नहीं आ रहा है क्या done होती है वादच आपको एक सम value added method का भी देख लेते है ताकि हमारा एक comprehensive coverage चीजों का हो जाएगा बोला है national income निकालो value added method तो national income मतलब क्या होता है illustration 9M solve कर रहा है national income मतलब NNP at FC and value added method निकाल लेते है GDP at MP तो निकाल लेते है GDP at MP यादे formula क्या था value of output minus intermediate consumption value of output क्या होता है sales plus changes in stock देखो sales हमें दियावा है 700 तो ले लेते है 700 changes in stock directly नहीं दियावा पर opening or closing दियावा है क्या होता है opening minus closing or closing minus opening it is closing minus opening तो देखो 400 minus 500 क्या करेंगे 400 minus 500 done होती है बात correct 400 minus 500 तो हमारा value of output लगभग कितना आ रहा है 600 का value of output आ रहा है अब क्या minus करना intermediate consumption को तो देखो value बेठ्था का बेठ्था intermediate consumption दे दिया जो चाहिए तो कितना है 350 hence 600 minus 350 कितना होता है 250 तो हमारा GDP at MP कितना आ गया 250 अचा कि रुख जाएंगया बस हो गया answer निकालना national income है and कितना आया 70 करो आयो तीनो मेथड़ समझायो आयो आयो ट्राइड की बहुत और comprehensively coverage रखू मैं इस नीद होगा ताकि हमें एक वह confidence होता रहे आगे बढ़ते है अब एक concept हमें दिया गया है per capita income which is nothing जब आप अपने देश की GDP को अपने टोटल population से divide कर देते हो उसे ही per capita income बुला जाता है now let's talk about personal income ठीक है अभी तक national income का बात किया अब बात करना है personal income देखो national income मतलब क्या था income जो हमने कमाया है national income का मतलब क्या था income जो हमने कमाया है क्योंकि यादे हमने बुला था transfer payment जैसी income नहीं include the national income ने यानि कि एक आदमी जो income कमाता है तिर्फ वही की वह include होती है national income में पर एक चीज समझो क्या मेरे पस सिर्फ वही पैसा है जो मैंने पाता हूं साल का थीके तो यह 10 लाग रुपय तो इक economical activity एमालो मुरी है यानि कि मैंने service दी service के पैसा आया है cent cent is an economical activity it will become a part of the national income सब असगर मुझे 2 लाग रुपय किशी ने मुझे 2 लाग रुपय किसी ने मुझे 2 लाग रुपय क्या नहीं क्योंकि यहाँ पे सिर्फ exchange of money हुआ, exchange of goods हुआ गया नहीं, it is a non-economical activity Hence, कितना हो जाएगा, 12 lakh रुपे का मेरे जेब में income है? Personal income और national income में फरक होता है National income मतलब वो income जो हमें कमाया है Personal income मतलब वो income जो हमें मिला है Simple एक कमाया है, दूसरा जो हमें मिला है देखो, तो क्या लिखाव है, national income मतलब income earned वो income जो हमने कमाई है दूसरा, personal income मतलब income received जो हमें मिली है by household and NPO और serving household यानि कि एक household के हाथ में कितना पैसा उसे मिलता है Simple, कितना मिला वो उसका personal income एन एक household ने कितना पैसा कमाया है वो उसका national income ध्यान से सुनना, एक सिंपल सी चीज समझाथा हूँ नैशनल income में ऐसी भी income होती है जो हमने कमाई तो होती है पर हमें मिली नहीं होती है Sir कैसे, जैसे की corporate tax corporate tax हमने कमाया तो होता है बट हमें मिला होता है क्या नहीं और national income में ऐसी इनकम नहीं होती जो में मिली तो है यह इंच अगर पर्सनल इंकम से नाशनल इंकम की तरफ जाना है तो सिम्पल सी बात है नाशनल इंकम में से वह इंकम हटा दो जो इंकम कमाई तो है बट मिली नहीं जैसे कि इंकम से बात है प्रसमल कर दो जो इंकम हो जोड़ जो इंकम उल्टा बोल थे ज yesterday Say मैंने उस business से 10 lakh profit generate किया मैंने उस business से 10 lakh profit generate किया पता है national income में कितना जाने वाल है 10 lakh personal income क्या होता है वो income जो एक household के हाथ में है इस के हाथ में जो मिलके आया है वो अब इस मेरी 10 lakh की income में से कुछ मैंने taxes भी तो pay की होंगे let's say मैंने 3 lakh का tax pay किया ठीक है अचा कुछ retained earnings भी तो कर ली होगी let's say मैंने 5 lakh की retained earnings कर ली और बचाव अमाउंट 2 lakh मैंने dividend दी दिया सोच समझ के बताना एक household को कितना पैसा मिला क्या household को taxes मिले क्या नहीं क्या retained earnings मिले क्या नहीं सिर्फ क्या मिला dividend these are income earned but not received नहीं किर्षागम का परने काफ मिला यादि कि पर्संटिक हें इसनल इनकम का पैसा नहीं गालते तम में 10 लाक नहीं है तो यानि कि nggak निब कालते राइप पेसे इति below क्योंकि एम्हें 2 Jeansanside का मेन हो क्या этом की होती है तो देखो कुछ कुछ बताया है कि national income में सबसे पहले क्या माइनस करते हैं corporate tax क्यों क्यों कि कमाया तो है मिला नहीं सरकार ले गई undistributed profit कमाया तो है बट मिला नहीं company के पास ही पड़ा प्लस करते हैं कुछ चीजे हम पे कर देती है private sector हम पे कर देता है उसको भी हम पार्ट बनाते हैं जैसे कि pension pension national income का पार्ट है क्या नहीं क्योंकि वह transfer payment है बट क्या personal income पार्ट है हां क्योंकि वह मिलता रहा है and last from क्या minus करते net interest payment made by the household sir मतलब इसका सिंपल सी बात है भाई यह मैं हूं भाई मैंने पैसा उधार पर लिया है and पैसा उधार पर दिया भी है तो क्या मुझे interest चुकाना पड़ता होगा हां क्या मुझे interest मिलता होगा हां तो जब जो चुकाया और जो मिला उसका इसको भी क्या बोलेंगे अब नेट इंट्रेश्ट पेमेंट बाई हाउसोल्ड देखो नेट वर आते ही मतलब समझ जाना किसी में से कुछ माइनस हुआ है next concept is personal disposable income personal disposable income मतलब क्या होता है वह इंकम जो एक हाउसोल्ड के पास है दिस्पोस करने के लिए वह इंकम जिससे वह खर्चा कर सकता है तो एकदम सिंपल सी बाते ध्यान से सुनते जाओ मैंने दस लाक रुपे कमाया यह मेरा नाशनल इंकम है बट क्या इसमें से मुझे इंकम टैक्स पे करना पड़ेगा क्या जी बिलकुल तो मैं इंकम टैक्स पे कर दिया तीन लाक रुपे का अब बताईए खर्चा कितना कर पाऊंगा साथ लाक रुपे हैंस मेरा disposable income खर्चा कितना कर सकता हूँ 7 लाग रुपय क्या बाट दन होती है तो देखो disposable income का formula क्या है personal income minus tax payments minus non-tax payments यह tax payments बतला direct tax and non-tax payment मतला मान लोगो आपने अधार card बनाने की fees दी pan card बनाने की fees दी तो उनकी बात हो रही है क्या दन होती ही बात मैं वापस बता देता हूँ national income के तीन method निकालने के लिए ठीक सीख लिए personal income क्या होता है national income plus income received but not earned minus income earned but not received and disposable income मतला personal income minus direct taxes minus non-tax payments क्या दन होती है बात जबको अब इस chapter का इस unit का last part जो कि है nominal GDP versus real GDP correct भाई nominal GDP वो GDP होता है जो हम आज के prices पर calculate करते है and real GDP वो GDP होता है जो हम constant या फिर base year के price पर calculate करते है nominal GDP बतलब वो GDP जो आज के prices पर calculate हुए and real GDP बतलब वो GDP जो पहले के prices पर calculate होता है सर समझाओ एक बात को मानलो Modi ji आये और Modi ji ने बोला कि भाई इस बार हमारे देश ने प्रगति किये तो हमने बोला सर कैसे बताई है तो उन्होंने बोला देखो अब आज की देट में तो हमारा पता है national income कितना है एक करोड बारा लाग पचास जार और उन्होंने बोला पता है प्रडक्शन कम हो गया प्रडक्शन पहले कितना था एक लाग अब कितना हो गया पच्छतर रजार यानि कि जब आम GDP को आज के प्राइजेश पे निकालते हैं तो उसे जब बढ़ा नहीं है उल्टा गिर गया है पिछले साल तो एक करोड के थे इस साल पच्छतर रजार के हो गया है करेक्ट तो देखो nominal GDP और real GDP में simple सी बात बूली गई है अगर आप nominal GDP से में से real GDP को divide करते हो तो आपको GDP deflator मिलता है और यह GDP deflator हमें inflation measure करने का काम करता है क्या बात दन होती है एक बार में module से go through करा देता हूं हमने क्या क्या चीजे कैसे कैसे पढ़िया करेक्ट आज आईए सभी लोग module खोल लीजे यह बात मैंने बता दी कि कौन करता है अब यह जो यूसफुलने सिग्निफिकेंस इस अब चीजे बहुत थेरिटिकल है आप लोग बार पढ़ेंगे आप समझ जाएंगे इन फाक्ट M.C.U.B. सॉल करने जाओगे आपको बाते समझ आजएगी मैंने आपको नॉमिनल जी डीप के बार में बता दिया जब जी डीप को आज के प्राइज करते इसे नॉमिनल जी डीप बोला जाता है घी डीप नॉमिनल जीडीप दो चीजों से अफेक्ट पड़ता करेक्ट तो अब यह लोग ने क्या बता है कि अगर इस फॉर्मूले से मुझे रील जीडीप निकालना तो कैसे निगालों आज सिंपल ही है क्या कि रील जीडीप को इस तरफ लियाओ और जीडीप को निंचे के तरफ लियाओ यह फॉर्मूलों के साथ और उमसे खेलेंगे अब भी बोलते है ध्यान रखना करेक्ट यह एक बेसिक सा फॉर्मूला है आप देख लेला नथिंग मच इलस्टेशन कर दीजेगा इन केस कोई डाउट आप लोग को आता है तो प्लीज कमेंट बोक्स में में मेंशन कर दीजेगा इल रप्लाइट यह सारी बाते मैंने किये मैंने फैक्टर कॉष्ष मार्केट प्राइस का भी डिफरेंस आप लोग को बता दिया था मैं बस आप लोग को गो तुरू करा रहा हूं इन केस अगर आपको नोट्स नहीं है मॉड्यूल है तो मैं बता रहा हूं कि देखो अगर आपने सुना भी है ध्यान से तो इंकम रिषीव बट नॉट और वही सारे फॉर्मॉला यहां पे लिख लिख दिया है पर्स्तल इंकम का और कॉंसेप्ट नॉन टाक्स नॉन इंकम का और दिया है इन्हें रीड कर लीजेगा और इन्हें गो थूरू करके आगे बड़ा दिजेगा अगे यह वाला पार्ट जो मैंने homework mark किया हुए इसे homework की तरह पढ़ लेना doubt होता है तो you can ask me over chat box अब एक income एक concept आया private income का देखो बेटा private income बेसिकली सिंपल सी बात है कि जो private sector पैसा कमा रहा है और जो उसके हाथ में है उसे बस private income बोलते है तो इन्हें एक formula दिया है हम उसे ध्यान में रखते हुए काम को आगे बढ़ा लेंगे correct यह सारी चीजों को solve कर लेना illustration 5 और जो भी दिये वे illustration 6 एक काम करते है मैं आपके साथ solve कर लेत और हमें personal income निकालना यहीं कि PI निकालना पी निकालने के लिए NNP at FC चाहिए क्योंकि personal income शुडू ही कैसे होता है natural income से तो परे national income निकालते देखो question में तुम्हें एक value दे दिया NNP at MP कितना दे दिया 1891 तुम्हें निकालना क्या है NNP at FC नेट से नेट पे जाना है कुछ न नहीं करेंगे नाशनल से नेशनल पे जाना है कुछ नहीं करेंगे MP से FC पर जाना है क्या करेंगे बताओ minus करेंगे NIT को देखो NIT दिया निकाल लेंगे कैसे निकालेंगे 175 minus 30 which gives us 145 तो यहां करेंगे minus 145 तो आपका कुछ value आएगा उसे क्या बोलेंगे NNP at FC तो कितना आता है हमारा NNP at FC 1746 अब बस मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन सी चीजों को हमें add करना है कौन-कौन सी चीजों को less करना है simple सी बात याद रखना national income से personal income निकालते time जो भी income receive हुई है बत कमाई नहीं है income receive but not earn उसे add करोगे and income earn but not received कमाई तो है बत मिली नहीं है उसे minus करोगे देखो क्या बुला गया है income and property from entrepreneurship property entrepreneurship accruing to government administrative departments क्या करेंगे important word use क्या है accruing accruing मतलब कमाया है मिला है क्या नहीं income receive नहीं होई है income earn हो चुकी यानि इस चीज को minus करेंगे this is income earned but not received savings of non departmental taxes again it is income earned but not received इसे भी क्या करेंगे minus करेंगे interest on national debt सुनो क्या होता है है एक तरफ भारत सरकार है एक तरफ Indian government है और एक तरफ इंडिया के public है पारात सरकार को पैसा चाहिए यानि कि उनको पैसा चाहिए तो पता है वह पब्लीक के पासगर भाप्लीक को बोला देखो पब्लीक आप हमीं debt दो तो भारत सरकार को जो पैसा मिलता है उसे क्या बोलते है पॉब्लीक डेट पर सरकार पैसा चुकाती है इस पॉब्लीक डेट पर सरकार पैसा चुकाती है इस इंट्रेस्ट का पेमेंट होता है इस इंट्रेस्ट को पेमेंट पता है क्या बोलते है इंट्रेस्ट अन पॉब्ली active activities यहां आती है hence interest on public national debt हमें यहां आड करना है क्यों क्योंकि household को best money in storage on national debt government के लिए और हमारे आत में इनकम है current transfers add करते जाओ saving of private sector minus कर दो क्योंकि हमें मिला नहीं है and corporate taxes minus कर देना क्योंकि हमें मिलानी है hence अगर आप answer निकालो के तो कितना है सब्सक्राइब करेक्ट आगे यह सारी चीजे मैंने आपको बता दी गई है अगे यह एक नाई बात अगर आपको मेथर्स का कालकुलेशन सबज आया होगा तो यह चीज को पन लेना नतिंग मच आप पढ़ते ही समझ जाओगे कि क्या बात बुली गई है यह सारी बाते मैं आपको बता चुका हूं में से क्या-क्या कैलकुलेट होता है कौन सी वाल्यूस कहां से आती है क्या-क् इंकम मेथाद एक्सपेंडिचर मेथाद पर होता है आज आज आए पेज नंबर 6.20 पर देखो समझो मैं भी क्या कर रहा हूं मैं पूरा समेट के तुम्हें दे रहा हूं प्रोबैबली डेढ़ गंटा हो गया है आमें पढ़ते वे इस देड़ गंटे में क्या पढ़ा है मैं मॉड्यूल से तुम्हें क्विकली बता रहा हूं और तुम्हें क्या खुछ से कवर करना है ये वाला जो पार्ट मेंने हुमवक माग किया है इसको रीड कर लेना नतिंग मच मैं चाहता हूं रिविजिन तो है बट कवरेज जिक्दम 100% होना चाहिए वटना मैं लेड़ करेक्ट यहां से पूरा आगे तक का चाप्टर रीड बोड पर उसको पढ़ दीजेगा कुछ भी नहीं है एकदम असान है पढ़ के निफ्टा दीजेगा खतम हो जाएगा क्या दन होती है बात सब को राइट आयोप समझ आया हो इस वाज यूनिट वन यह यूनिट वन था अगर आपको कुछ भी डाउट रहते हैं यह समझ आता है डू लेट उस नो कि कैसा लगता है यूनिट टू अब हम इसके बाद स्टार्ट करने वाले हैं थांक यू सो मज़ एव्रिवान